ओम शांति। आज का हमारा विषय है नए वर्ष में सफल करो और सफलता पाओ। बाप दादा नव जीवन वाली श्रेष्ठ आत्माओं को और नव युग को रचने वाली महान आत्माओं को नए वर्ष की मुबारक दे रहे हैं। दुनिया वालों के लिए नया वर्ष आरंभ हो रहा है और आप बच्चों को नया युग याद आ रहा है। वो लोग एक दिन की नए वर्ष की अल्पकाल की खुशियां मनाते हैं और आप नए युग की सदाकाल की खुशियां मनाते हैं। बस आज और कल का फर्क है। आज पुराने युग में हैं और कल नए युग में जाने वाले हैं। तो आपको भी अपना नया युग दिखाई दे रहा है ना बच्चे। नए युग में कैसे आपके शरीर कंचन समान थे, प्रकृति दासी थी, राज्य कितना न्यारा और प्यारा था, आपके आपस के संबंध कितने प्रेम भरे थे, कितने सुख समृद्धि थी, विमान थे, बड़े-बड़े सोने के महल थे। संकल्प करते ही पहुंच गए ना अपने नए युग में। आप बच्चों को क्या मुश्किल है? और आप बच्चों को तो लग रहा है कि बस हमारी आंखों के सामने हमारा नया युग नाच रहा है। आज के दिन दुनिया के लोग अल्पकाल की गिफ्ट देते हैं, लेकिन बाबा ने आप बच्चों को सदा काल की गिफ्ट दे रखी है, राज्य भाग्य की। और ये गिफ्ट ऐसी है जिसकी भावी अटल, जिसको कोई टाल नहीं सकता। सिर्फ इतना ध्यान रखना कि कोई चोर इसको लूट ना ले जाए। आजकल एक ताले से काम नहीं चलता, डबल ताले लगाने पड़ते हैं। तो गोदरेज का ताला नहीं, लेकिन गोड का ताला लगाना। और चोर बहुत होशियार है, उन्हें पता पड़ जाता है कि इनका ताला ढीला है या मालिक थोड़ा अलबेला है, तो वो झट आ जाती है। तो कभी भी अलबेले नहीं बनना।
नए वर्ष में हर वर्ग की किसी न किसी विशेष आत्मा को तैयार करो। एक भी वर्ग छूटना नहीं चाहिए। अब समय समीप आ रहा है, नहीं तो वो आपको उल्हाना देंगी कि हमें संदेश क्यों नहीं दिया। संगम युग में ही हर धर्म की आत्माएं, हर वर्ग की आत्माएं, इनमें आपके द्वारा बीज पड़ना है। और संगम युग में ही अपने में शक्ति भरकर ये जब अपने समय पर धरती पर उतरेंगी तो अपने वर्ग की, अपने धर्म की इन्वेंटर बनेंगी। तो इनके मुख से निकले कि हमारा बाप आ गया, और वो बीज आप बच्चों को ही डालने हैं। बाप बीज है और आप बच्चे तना हो, तने के ऊपर ही शाखाएं लगती हैं। तो सब शाखाओं तक संदेश जाए, कोई भी शाखा बचनी नहीं चाहिए। तभी तो आप विश्व कल्याणकारी, बेहद के आधार मूर्त और बेहद के उद्धार मूर्त कहलाएंगे। भले नवयुग में बहुत सारे धर्म और बहुत सारे वर्ग वाले नहीं आएंगे, लेकिन ये जब भी आएंगे आपके द्वारा दी हुई शक्ति के आधार पर ही अपने वर्ग और धर्म के इन्वेंटर बनेंगे। तो जैसे धर्म की आत्माएं आपके आगे प्रत्यक्षता का पर्दा प्रत्यक्ष करने के निमित्त बनेंगी, ऐसे वर्ग वाली आत्माएं भी प्रत्यक्षता का पर्दा उठाने के निमित्त बनेंगी। और तब चारों ओर ये आवाज गूंजेगी, सर्व के सहयोग से सुखमय संसार। बाबा ने कहा, नए साल में बच्चों ने एक बहुत अच्छा संकल्प किया है। संकल्प बहुत सुंदर है, बहुत दिव्य है, बहुत शक्तिशाली है। और वो संकल्प है कि हमको बाप समान बनना ही है। अब संकल्प तो कर लिया, इसको निभाना है।
संकल्प करते हैं तो बड़े उमंग में होते हैं, बड़ी हिम्मत दिखाते हैं, लेकिन बाद में क्या होता है, माया कई रूपों में आ जाती है। कभी चूहे के रूप में आती है, कभी बिल्ली के रूप में आती है और कभी शेर के रूप में आती है। तो जब चूहे के रूप में आती है तो क्या करती है, चूहा ना समझे से किसी भी चीज को खा लेता है, किसी भी चीज को काट लेता है। तो माया भी बाप के दिए हुए खजानों को काट देती है। ये है चूहे रूप की माया। बिल्ली रूप में आती है तो क्या करती है, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है, तो बच्चे भी मैं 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 करने लगते हैं। बाबा बाबा की जगह जब मैं मैं आ जाता है तो माया अपना काम कर लेती है, बच्चों को कमजोर करके बच्चों पर वार कर लेती है। और जब शेर रूप में आती है तो माया क्या करती है, शेर तो शक्तिशाली है, डरावना है तो डरा देती है और बच्चे भयभीत भी हो जाते हैं और दिल शिकस्त भी हो जाती है। तो बाबा ने कहा माया के इन तीनों रूपों से सावधान रहना, डबल लोक लगा के रखना, माया आपका कोई भी खजाना लूट ना पाए। इस नए वर्ष में बाप दादा बच्चों को एक स्लोगन देते हैं, सफल करो और सफलता को पाओ। आपके पास जो भी खजाने हैं, समय, श्वास, संकल्प, ज्ञान, गुण, शक्तियां, उन सबको सफल करो। ना तो व्यर्थ गंवाओ और ना आई वेल के लिए संभाल करके रखो। जैसे भौतिक धन हमारी प्रॉपर्टी होता है ना, ऐसे ही संकल्प भी हमारी प्रॉपर्टी है। तो एक भी संकल्प व्यर्थ ना जाए, सब संकल्प समर्थ बने। तो चेक करो, मनसा के द्वारा, वाणी के द्वारा, कर्म के द्वारा सब खजाने जमा हो रही हैं, सब खजाने बढ़ते जा रही हैं। फिर बाबा ने कहा कि मैं बच्चों को एक वरदान देता हूँ, सफल करो और बेहद की सफलता पाओ, तुरंत सफलता पाओ।
बाबा ने कहा, जो बच्चे सच्चे दिल वाले हैं वो सहज रीति से इस प्रत्यक्ष फल को अनुभव कर सकते हैं। और भोलेनाथ बाबा सच्चे दिल वाले बच्चों पर बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। तो आप बच्चों को चेकिंग करनी है कि मेरा हर पल सफल हो रहा है, संबंध संपर्क में, सेवा में, कार्य व्यवहार में, लौकिक प्रवृत्ति में हर पल सफल हो रहा है। बाबा को आपका कुछ नहीं चाहिए, बाबा तो दाता है। आप जो भी करोगे वो आपके खजाने में जमा होगा, आपको अपने लिए करना है। और फिर बाबा ने कहा कि कई बच्चे वर्णन करते हैं, कहते हैं, सोचते हैं कि हमारा तो खाता बहुत ज़्यादा जमा है, लेकिन बाबा के पास सब बच्चों के खाते, उनके अकाउंट हैं और बाबा बता सकते हैं कि किसके खाते में कितना जमा है। जो बच्चे सोचते हैं ना कि हमारा बहुत जमा है, वो भ्रम में है, उनका जमा नहीं है। भ्रम में क्यों है? क्योंकि पहले पाठ की दृढ़ता नहीं है। विघ्न वही पहला पाठ है, मैं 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 मैं, बाबा बाबा के बजाय मैं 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 करता हूँ, मेरी सेवा है, मैंने बहुत सेवा की है, मैं ही जिम्मेवार हूँ, मेरे सिवा कोई और नहीं कर सकता है, मैं ना होता तो ये काम ना हो पाता। तो जब बच्चे ऐसे सोचते हैं ना, तो क्या होता है, जमा वाले खाते से निकल करके वेस्ट वाले खाते में चले जाते हैं। वेस्ट का खाता बढ़ता जाता है, जमा वाला खाता घटता जाता है। तो बाबा ने बच्चों को सावधानी दी है कि बच्चे हर बात में बाबा बाबा बोलो, बाबा की सेवा है, बाबा करवा रही हैं, बाबा करण करावनहार है, मैं निमित्त हूँ, शक्ति बाबा ने दी है, बुद्धि बाबा ने दी है, युक्ति बाबा ने दी है, साथ भी बाबा निभा रहे हैं, निर्भय भी बाबा ने बनाया है, सब कुछ बाबा का है।
तो जितना बाबा बाबा बोलते जाएंगे समर्थ वाला खजाना बढ़ता जाएगा। बाबा ने कहा ये गुप्त मशीनरी है, बाबा इसमें कुछ भी नहीं करती है, लेकिन ये सूक्ष्म भी है और इसको समझने के लिए बहुत महीन बुद्धि भी चाहिए। जो बच्चे सच्चे दिल वाले हैं, जो बच्चे सूक्ष्म महीन बुद्धि वाले हैं, वही इस बात को समझ सकते हैं। तो बाबा ने कहा बच्चे महीन बुद्धि बनो, सच्चे दिल वाले बनो और नए वर्ष में जमा के खाते को बढ़ाओ। फिर बाबा ने कहा कि आजकल वारिस बहुत कम निकलते हैं। जो शुरू में कराची में निकले वो सब वारिस थे। क्यों वारिस थे वो? क्योंकि उन्होंने कभी मैंपन लाया ही नहीं, बाबा बाबा हर बात में। लेकिन आजकल बाबा ने का मिक्स है, कभी बाबापन और कभी मैंपन, तो साधारण प्रजा निकल रही है। बाबा ने कहा बाबा को अब वारिस क्वालिटी बच्चे चाहिए, क्योंकि प्रत्यक्षता वारिस क्वालिटी बच्चों के सहयोग से होनी है और इसके लिए आप जो निमित्त बच्चे हो वो मैं मैं के बजाय बाबा बाबा का पाठ दृढ़ता से पक्का करो। तो नए साल में बाबा बच्चों को भरपूर देखना चाहते हैं, बच्चों के भाग्य की रेखा को अटल अखंड देखना चाहते हैं, बच्चों को हर बात में विजयी और सफलता मूर्त देखना चाहते हैं और बच्चों का हर खजाना सफल हो, ऐसी बच्चों के लिए शुभ भावना रखती है। ओम शांति।